Laziness, आलस्य, अगर आप इसे नहीं सुधारेंगे, लेजीनेस को अगर आप ख़त्म नहीं करेंगे तो आपकी लाइफ ख़राब कर सकता है। इसलिए लेजीनेस यानी कि आलस्य को हटाना पड़ेगा। मैं भी करता हूँ आलस्य, और आप भी कहीं ना कहीं करते होंगे, और करते हैं तो उसे हटाना भी चाहते होंगे। तो इसीलिए आज हम बात करेंगे आलस्य को हटाने का। तो सबसे पहले जब भी हम लोग आलस्य करते हैं, जब भी हम लोग पढ़ने बैठते हैं या फिर कोई काम करते हैं, तो हम लोग को आलस्य इसलिए आता है क्योंकि हम जहाँ पर काम कर रहे हैं वहाँ पर गंदगी फैली हुई है, मतलब सामान इधर उधर हुआ हुआ है। जैसे ही जाइए काम करने या फिर पढ़ने, तो वहाँ पर क्या सब कुछ जो भी वहाँ पर सामान है अननेसेसरी, मतलब जिसकी ज़रूरत नहीं है, उसे हटा दीजिए और उसे क्लीन रखिए। ऐसा करने से आलस्य दूर होती है, गंदगी नहीं रखिए। और बहुत जन को आप देखे होंगे कि खुद से ही बातें करते हैं नेगेटिव, जैसे कि मैं आलस्य करता हूँ, मैं ये नहीं कर सकता क्योंकि मेरा पास ये नहीं है, मतलब खुद को आलसी फील कराते हैं वो लोग बोल कर। तो एटलीस्ट खुद से मोटिवेट बोलिए, मतलब खुद से पॉजिटिव बातें कीजिए, क्योंकि जो हम बोलते हैं वही हमारा विचार बनता है और वैसे ही हम हो जाते हैं। इसीलिए कुछ लोगों को आप देखे होंगे कोट्स पढ़ते हैं कि आलस्य होइए, आलस्य बहुत अच्छी बात है, लेकिन नहीं, हद से ज़्यादा कोई भी चीज़ करना हानिकारक होती है। तो इसीलिए आलस्य को दूर कीजिए, इससे खुद को मोटिवेट रखिए, खुद से अच्छी बातें कीजिए। अब जब भी आप बैठ रहे हैं काम पर या फिर पढ़ रहे हैं, तो देखे होंगे कि उस टाइम भी क्लीन है पूरा डेस्क, फिर भी आलस्य हो रही है कि ये मैं नहीं करूँगा आज, थोड़ी देर बात करते हैं। तो उस टाइम खुद को एक चीज़ याद दिलाइए कि अगर मैं आज ये काम नहीं करूँ तो क्या होगा, मेरा मेरा फ्यूचर क्या होगा। तो ऐसा करने से क्या होगा कि आपको पता चल जाएगा कि आज हम मैं आराम करूँगा तो कल मुझे तो ये करना पड़ेगा, इसलिए क्यों ना आज ही कर लूँ। तो हमेशा याद दिलाओ जब भी हो रही है आलस्य, तो कि आलस्य करने से मुझे क्या फ़ायदा हो रहा है और क्या नुकसान हो रहा है। अब आती है मेन बात कि बहुत जन काम करते हैं या पढ़ते हैं, एटलीस्ट मैं भी करता हूँ, लेकिन अच्छे कपड़े नहीं पहनते। अच्छे मतलब साफ़ सुथरा, ये नहीं कि आप नया कपड़ा पहन लीजिए, साफ़ सुथरा एटलीस्ट कपड़ा पहनिए और तब जाकर काम पर यानी पढ़ना, पढ़ाई कीजिए। ऐसा करने से क्या होगा कि आपको कॉन्फिडेंट रहेगा। साफ़ सुथरा गंदगी रहने से ही आदमी आलस्य करने लग जाता है। ठीक, बहुत सारा आदमी बहुत सारा स्टूडेंट का एक कॉमन प्रॉब्लम है कि जैसे ही मोटिवेशन मिल जाती है और मोटिवेशन मिलने के बाद वो बहुत सारे काम एक दिन में ही निपटाना चाहते हैं। जैसे कि बॉडी बनाना, अच्छा पढ़ना भी है, अच्छा खाना भी है, घूमने भी जाना है, बहुत सारी चीज़ें एक साथ एक दिन में आप नहीं कर सकते। और यही आप लोड लेंगे खुद में तो आप आलस्य होगा आपको। तो इसीलिए एक दिन में वही काम कीजिए जो आपको ज़रूरत है, वो काम मत कीजिए जो ज़रूरत नहीं है। आलस्य का जितना भी मैं बताया, अगर आप इसको नहीं फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली कुछ भी नहीं होने वाला है। अब बहुत सारे लोग चिप्स पैकेट का खाना खाते हैं, शुगर यानी कि चीनी का चीज़ खाते हैं, चीनी खाते हैं। ये चीज़ खाना हमारा हेल्थ को बर्बाद करती है। और जैसे कि हमें पता है कि आलस्य बहुत सारे चीज़ों से आती है, वैसे ही हमारा हेल्थ है। हम जो डालेंगे खाना वैसे ही हमारा बॉडी रिएक्ट करता है, वैसे ही हम करते हैं। तो इसीलिए आ, मैं तो डॉक्टर नहीं हूँ, लेकिन मैं बताऊँ कि आपको क्या खाना चाहिए। साग सब्जी प्रोटीन के लिए कुछ भी चीज़ खा सकते हैं, ठीक। और ये खाने से हेल्दियर खाना खाना मतलब आपको एनर्जी देता है। हेल्दी खाना खाएंगे तो हेल्दी रहेंगे और हेल्दी माइंड आपका रहेगा और अच्छा से सोच पाएगा। तो इसीलिए बोला जाता है कि अच्छा खाना खाइए जिसमें न्यूट्रिशन हो। इसलिए आप गूगल पर मार कर देख सकते हैं सर्च कि न्यूट्रिशन किससे अच्छा मिलता है, वो खाइए। हरा सब्जी बहुत अच्छा होगा, आपका आलस्य को दूर करेगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much.